नमस्कार दोस्तों, बिहार सिविल कोर्ट से वैकेंसी आई है, जिसमें कि सीटों की संख्या लगभग सात हज़ार से भी ज़्यादा है, लगभग छिहत्तर सौ सीटें हैं। तो इसमें चार तरह का पोस्ट है। तो हम चलते हैं, सारे पोस्टों के बारे में डिटेल से हम जानते हैं, ताकि आपको जो है फॉर्म भरने से लेकर काउंसलिंग प्रक्रिया तक जो भी समस्या क्रिएट होती है बाद में चलकर, वो चीज़ आज आप इस वीडियो के माध्यम से जान लें। तो आपको सारा वीडियो हर पोस्ट वाइज प्रत्येक वीडियो में बता ही दिया गया है। तो आप यूट्यूब पर जाएंगे तो आपको सारा वीडियो मिल जाएगा, या फिर इस वीडियो के नीचे आपको हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे देंगे, आप वहां से भी देख सकते हैं। तो इस तो यहाँ पर आप देखेंगे दो number employment notice number zero two twenty twenty stenographer, employment notice number ये है, इसका पीडीएफ डाउनलोड कर लेते हैं और इसमें जानते हैं कि क्या-क्या योग्यता मांगी गई है, इसका क्या ग्रेड पे है और इसे भरने के लिए क्या-क्या ज़रूरत पड़ेगा, ये सारी बातें जानते हैं इस वीडियो में। तो आप मेरे साथ जुड़े रहें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें ताकि इस तरह का आपको वीडियो मिलता रहे। और इस चैनल पर आपको इंग्लिश, साइंस, मैथ इन सभी तमाम तरह कंपटीशन संबंधित आपको वीडियो मिलता रहेगा। तो आप मेरे चैनल से ज़रूर जुड़े रहें। तो अब चलते हैं इस नोटिफिकेशन के बारे में। यहाँ देखिए पोस्ट जो है stenographer का है और इसमें जो सीटों की संख्या है पंद्रह सौ बासठ है, काफ़ी सीट है। तो इसमें ग्रेड पे रखा गया लेवल फोर का चौबीस सौ ग्रेड पे रखा गया है। तो आपको याद होना चाहिए कि कोर्ट में जो है ग्रेजुएट पर जो भी वैकेंसी होती है उसमें बयालीस सौ ग्रेड पे दिया जाता है। तो ये पुराने नोटिस के आधार पर निकाला गया है, तो इसमें सुधार होकर आपको जो है बयालीस सौ ग्रेड पे ही मिलेगा। इसका फॉर्म जो अप्लाई का डेट दिया गया है बीस सितंबर से लेके बीस अक्टूबर तक है। तो आप इस फॉर्म को बीस तारीख के बाद और लगभग पंद्रह अक्टूबर से पहले भर लें ताकि सर्वर प्रॉब्लम के कारण आपको कोई समस्या ना आए। इसमें देखिए जो क्वालिफिकेशन है, सिर्फ आपको बैचलर डिग्री मांगा गया है और दूसरा सर्टिफिकेट अगर आप स्टेनो किए हैं तो बिहार सरकार या फिर अन्य किसी राज्य या सेंट्रल से जो है स्टेनोग्राफी का सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। बहुत सारे वैकेंसी में नहीं मांगा जाता है, लेकिन इसमें मांगा जा रहा है, तो आप इस बात का ज़रूर ध्यान रखेंगे। और दूसरी बातें हैं कि आप जब इस फॉर्म को भरेंगे तो आपका साइन जो है वाइट पेपर पर ब्लैक इंक से होना चाहिए। और जो डिक्लेरेशन फॉर्म भरेंगे ऑनलाइन फॉर्म भरते समय, तो आपका डिक्लेरेशन ये वाला है, आई here by से लिखना होगा रिजेक्टेड तक, या फिर हिंदी में भी लिख सकते हैं। हिंदी आपका यहाँ पे दिया गया है, ये भी जो है आपको वाइट पेपर पर और ब्लैक इंक से ही लिख कर अपलोड करना है। और फ़ोटो के बारे में आप जानते हैं तो फ़ोटो जो है आपको कलर फ़ोटो देना है। इसमें बैकग्राउंड के बारे में कुछ नहीं कहा गया है, तो मैक्सिमम वैकेंसी के फ़ोटो में वाइट बैकग्राउंड चलता है तो आप वाइट दे सकते हैं। और सिग्नेचर जो है आपका ब्लैक इंक से होगा, वाइट पेपर पर होगा। उसके बाद आप चलते हैं, इसमें जो एज मांगा गया है, एज का क्राइटेरिया जो है मिनिमम 21 साल रखा गया है और मैक्सिमम सैंतीस साल। यदि आप बिहार राज्य के हैं और अगर आपको छूट मिलता है एस सी एस टी का, तो कैटेगरी वाइज आपको छूट मिलेगा तीन साल का, और अगर आप हैंडीकैप्ड हैं तो पाँच साल का छूट मिलेगा, तो आप बयालीस साल तक आप भर सकते हैं। तो जो महिला अनरिजर्व कैटेगरी का है उसको भी तीन साल का छूट दिया गया है, तो वो भी महिला भर सकती है आराम से इस फॉर्म को, जो ओवर एज है। अब इस फॉर्म का एक और मुख्य बातें जानते हैं। फॉर्म भरने से पहले आपको जो है Aadhaar card, PAN card, voter card, ये सभी का नंबर मांगा जाएगा फॉर्म अप्लाई करते समय, तो ये सभी चीज़ें होनी चाहिए। अब चलते हैं इस फॉर्म से संबंधित फीस के बारे में। तो जनरल का जो फीस लग रहा है और बीसी, ईबीसी और ईडब्ल्यूएस आठ सौ रुपया, और एससी, एसटी और हैंडीकैप्ड के लिए जो फीस है चार सौ चार सौ रुपया रखा गया है। तो इस कोर्ट से जो है आपका चार तरह का वैकेंसी आया है, चारों पोस्ट आप भर सकते हैं यदि आप ग्रेजुएट हैं तो। प्रत्येक के लिए अलग अलग वीडियो बना दिया गया है, तो आप सारे वीडियो को देखकर आप हर बातों को समझ सकते हैं। और एग्ज़ाम भी जो है प्रत्येक का अलग अलग डेट में होगा। अब चलते हैं इसका एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में समझते हैं कि इसमें क्या-क्या एग्ज़ाम हो सकता है। तो देखिए, इसमें पहला एग्ज़ाम आपका पीटी होगा, दूसरा रिटन टेस्ट होगा, तीसरा स्टेनोग्राफी होगा, चौथा इंटरव्यू होगा। चार तरह का इसमें टेस्ट है, प्रत्येक टेस्ट के बारे में समझते हैं। देखिए, पीटी का जो टेस्ट है इसके बारे में कुछ सिलेबस नहीं दिया गया है। तो पिछले वर्ष जो 2016 में वैकेंसी आई थी तो उसमें जो पीटी लिया गया था तो उसमें जो सब्जेक्ट था जीके था, मैथ था, इंग्लिश था, हिंदी था, सबसे 25-25 क्वेश्चन था, 100 क्वेश्चन था। अगर आप 70 नंबर लाते हैं तो आप क्वालिफाई कर जाते हैं। या इसमें स्टेनोग्राफी में कम फॉर्म भराएगा तो और भी कम नंबर पर आप पास हो जाएंगे। नॉर्मल सब क्वेश्चन रहता है। और अब चलते हैं रिटन टेस्ट में। इसमें जो है 10 गुना रिजल्ट दिया जाएगा। उसके बाद रिटन टेस्ट में आपका दो तरह का टेस्ट होगा, एक डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होगा, दूसरा होगा ऑब्जेक्टिव टेस्ट। डिस्क्रिप्टिव टेस्ट में आप जानते हैं क्या-क्या पूछा जाएगा। डिस्क्रिप्टिव टेस्ट में देखिए इंग्लिश में जो पूछा जाएगा common error, filler, sino anto और डब्ल्यू एस इम्प्रूवमेंट, ये एक तरह से समझ जाइए क्या एसएससी का एलडीसी या एमटीएस का सेट है।
और दूसरा ग्रुप बी में जो है हिंदी रहेगा आपका। हिंदी में विपरीतार्थक शब्द, उल्टा शब्द, वर्तनी, लोकोक्ति, मुहावरा ये सब रहेगा। और ये जो है, और ये जो हिंदी और इंग्लिश है यही आपका सब्जेक्टिव पेपर है, जो कि इसमें सब्जेक्टिव भी रहेगा, ऐसे राइटिंग ये सब भी आ जाता है लिखने के लिए। तो ये सब आपका सब्जेक्टिव पेपर होगा। और बाकी जो है ये पचास नंबर, सॉरी चालीस नंबर में आपका जीके रहेगा, यहाँ मैथ रहेगा जो कि मैट्रिक स्टैंडर्ड का मैथ रहेगा, और बीस नंबर जो है आपका कंप्यूटर से रहेगा। तो आप डीसीए के बारे में जानते हैं तो बस उसी से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा। तो इन तीन चीज़ों पे आप ध्यान रखेंगे, आपका ऑब्जेक्टिव भी क्लियर हो जाएगा और उधर सब्जेक्टिव भी। अब चलते हैं जो स्किल टेस्ट होगा स्टेनो के लिए, उसमें क्या-क्या बोला जाएगा या क्या-क्या मांगा जाएगा। देखिए स्किल टेस्ट अगर इंग्लिश आप करते हैं शॉर्ट हैंड तो आपको पच्चीस अंक मिलता है, और हिंदी में यदि करते हैं तो पच्चीस अंक मिलता है, और टाइपिंग अगर इंग्लिश में करते हैं तो पंद्रह अंक। इस तरह से आपका मार्क्स सबका दिया गया है। इसमें देखेंगे आप प्रोफिशिएंसी टेस्ट, मतलब कि आप कितना स्पीड में करते हैं या फिर कंप्यूटर पर आपको कितना और अधिक जानकारी है, टाइपिंग वगैरह इन सबको छोड़कर, जैसे डीसीए वगैरह तो सब में आपका जो है दस अंक एक्स्ट्रा मिलेगा। जैसे देखिए कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट में यहाँ लिखा हुआ है M S Word, Excel, internet, ये सब के बारे में जानकारी होना चाहिए। अब यहाँ पर आपका देखिए स्पीड दिया गया है कि शॉर्ट हैंड में जो आपका स्पीड मांगा जाएगा क्या रहेगा। तो देखिए इसमें जो शॉर्ट हैंड है अंग्रेजी में अस्सी वर्ड पर मिनट मांगा गया है, हिंदी में साठ वर्ड पर मिनट मांगा गया है। अब देखिए आपका जो शॉर्ट हैंड लिया जाएगा अस्सी word per minute English and sixty word per minute in Hindi, मतलब आपको दोनों में शॉर्ट हैंड आना चाहिए। इस नोटिस में यही कहा गया है कि दोनों आना चाहिए, एंड करके लिखा है। अगर और लिखा होता तो एक भी अगर आता तो काम चल जाता, लेकिन यहाँ पे दोनों आना चाहिए। तो ये थोड़ा मुश्किल काम हो गया है कि दोनों टाइपिंग सॉरी दोनों शॉर्ट हैंड आना चाहिए। और इंग्लिश में आपका टाइपिंग जो है चालीस वर्ड पर मिनट है और हिंदी में थर्टी। बाकी यहाँ पे आपका जो है टाइपिंग में कितना परसेंट एरर माफ़ कर रहा है, कितना परसेंट एक्यूरेसी ले रहा है। यहाँ देखिए पंचानवे परसेंट इंग्लिश शॉर्ट हैंड में जो है आना चाहिए और पाँच परसेंट एरर माफ़ दे रहा है। इस अनुसार से हिंदी का भी दे दिया है और इंग्लिश का भी दे दिया है। तो हिंदी में थोड़ा ज़्यादा एरर माफ़ है, इंग्लिश में पाँच परसेंट और हिंदी में दस परसेंट।
अब इसमें जो है कुछ भी और एक्स्ट्रा बातें नहीं की गई, बस मेरिट जो है आपका मेंस एग्ज़ाम पर बनेगा और इंटरव्यू के मार्क्स जोड़कर बनेगा। पीटी बस क्वालिफाइंग है। तो आप इस फॉर्म को ज़रूर भरें अगर आपको शॉर्ट हैंड आता हो, क्योंकि इतनी सारे सीट कोर्ट के लिए बहुत कम ही निकलता है। ये बहुत अच्छा मौका है, तो आप इस कोर्ट के वैकेंसी को ज़रूर भरें। और इसके अलावा और भी 3-4 तरह का पोस्ट दिया गया है, तो आप बारी बारी से हर वीडियो को देखें और समझें और आप इस फॉर्म को ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि आप ग्रेजुएट तो होंगे ही। यदि ग्रेजुएट नहीं है तो आप चपड़े चपरासी अर्थात प्यून वाला पोस्ट भर सकते हैं, जो कि वो भी बहुत अच्छा है। अब आपसे अलविदा लेते हैं। यदि मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।